Hello everyone, welcome once again to my channel English classes UP board. Students, आज के वीडियो में हम class 6 के सिलेबस से लेसन नंबर 14 Netaji Subhash Chandra Bose के वर्ड मीनिंग, क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज को स्टडी कर रहे हैं। और इसी तरह की हेल्पफुल वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। और यदि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके हैं तो उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस लेसन के वर्ड मीनिंग, क्वेश्चन आंसर और एक्सरसाइज को। Lesson 14, Netaji Subhash Chandra Bose. Word meaning. First word is freedom fighter. F R E E D O M, freedom. F I G H T E R, fighter. Freedom fighter means स्वतंत्रता सेनानी। Number 2 word is brilliant. B R I L L I A N T, brilliant. Brilliant means प्रतिभाशाली। Next word is resigned. R E S I G N E D, resign means इस्तीफा दिया। नंबर 4 वर्ड है influenced. I N F L U E N C E D, influenced, प्रभावित किया। नंबर 5 पर वर्ड है nationalist. N A T I O N A L I S T, nationalist, राष्ट्रवादी। अब हमारा नेक्स्ट नंबर 6 पर जो शब्द लिखा है ये है motivated. M O T I V A T E D, motivated means अभिप्रेरित किया, अभिप्रेरित प्रेरणा देना। नंबर 7 है struggle. S T R U double G L E, struggle. Struggle means संघर्ष। नंबर 8 पर शब्द है opposed. O double P O S E D, opposed means विरोध किया। नंबर 9 वर्ड है unsolved. U N S O L V E D, unsolved. Unsolved का हिंदी मीनिंग है अनसुलझी। नंबर 10 लास्ट वर्ड है everlasting. E V E R L A S T I N G, everlasting means स्थायी, जो हमेशा कायम रहे, कभी समाप्त ना हो।
अब हमारा नेक्स्ट वर्क है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। Question number 1 is, which Indian freedom fighter is known as Netaji? कौन से भारतीय स्वतंत्रता सेनानी जाने जाते हैं नेताजी के नाम से? नेताजी के रूप में कौन से भारतीय स्वतंत्रता सेनानी नोन जाने जाते हैं? आंसर है बच्चों, ग्रेट महान इंडियन फ्रीडम फाइटर भारतीय स्वतंत्रता सेनानी Subhash Chandra Bose is known as Netaji. Subhash Chandra Bose को नेताजी के नाम से, नेताजी के रूप में जाना जाता है। Next question number 2 is, when and where was Subhash Chandra Bose born? When means कब, वेयर मीन्स कहाँ, कब और कहाँ सुभाष चंद्र बोस का जन्म हुआ? इसका आंसर है he was born on 23 January. उनका जन्म हुआ था 23 जनवरी को 1897, 1897 में इन कटक, उड़ीसा, उड़ीसा में कटक में। Next question number 3 is, why did Subhash Chandra Bose resign from the Indian Civil Services? Why means क्यों, क्यों सुभाष चंद्र बोस ने रिजाइन इस्तीफा दे दिया था इंडियन सिविल सर्विसेज से? इंडियन सिविल सर्विसेज से सुभाष चंद्र बोस ने इस्तीफा क्यों दे दिया? इसका आंसर है ही पार्टिसिपेटेड, उन्होंने हिस्सा ले लिया, भाग लिया इन द फ्रीडम मूवमेंट, आजादी के आंदोलन में। सो ही रिजाइन, इसीलिए उन्होंने इस्तीफा दे दिया from the Indian civil services. Indian civil services से उन्होंने इस्तीफा दे दिया क्योंकि उन्होंने आजादी के आंदोलनों में भाग लेना शुरू कर दिया था। Next is question number 4, who was the political guru of Subhash Chandra Bose? Who means कौन, कौन थे पॉलिटिकल राजनैतिक गुरु सुभाष चंद्र बोस के। सुभाष चंद्र बोस के राजनीति के गुरु कौन थे? Answer is Deshbandhu Chittaranjan Das. Deshbandhu Chittaranjan Das was the political guru of Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose ji के राजनीति के गुरु थे Deshbandhu Chittaranjan Das. Next question number five है, what does I N A stand for? I N A का क्या अर्थ होता है? स्टैंड फॉर का मीनिंग है प्रतीक होना, अर्थ होना। इसीलिए यहाँ पर हम बताएंगे कि I N A का क्या प्रतीक है, क्या अर्थ है। इसका आंसर है I N A stands for Indian National Army. I N A का अर्थ होता है, I N A प्रतीक होता है इंडियन नेशनल आर्मी का। किस प्रकार से है देखिए, ये I means Indian, N N से है नेशनल और ए, ए का मीनिंग है आर्मी, सेना, भारतीय राष्ट्रीय सेना। सुभाष चंद्र बोस जी ने इस आर्मी का गठन किया था और इसका नाम रखा था इंडियन नेशनल आर्मी और इसे छोटे रूप में कहते हैं I N A. Next question number 6 है, write the slogans given by Subhash Chandra Bose. Slogans means नारे, राइट, राइट मीन्स लिखिए, नारों को लिखिए जो दिए गए थे सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा। सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा दिए गए नारों को लिखिए। आंसर है he gave the following slogans. उन्होंने दिए निम्नलिखित नारे टू हिज आर्मी, अपनी सेना को। सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा दिए गए तीन प्रसिद्ध नारे हैं जिन्हें हम 1 2 3 करके वन बाय वन लिखेंगे। पहला उनका स्लोगन है दिल्ली चलो, सेकंड है जय हिंद और थर्ड है गिव मी ब्लड, मुझे खून दो, and I will give you freedom, और मैं तुम्हें आजादी दूंगा। आपने हिंदी में, सामाजिक में और भी दूसरे विषयों में इन नारों के बारे में पढ़ा होगा।
स्टूडेंट्स, हमारा नेक्स्ट वर्क है सी सेंटेंस है he did not resign from the Indian civil services. उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया from the Indian civil services, Indian civil services से। ऐसा नहीं है, ये सेंटेंस गलत है क्योंकि हम जानते हैं कि उन्होंने इंडियन सिविल सर्विसेज से इस्तीफा दिया था। तो ये वाक्य असत्य है, फॉल्स है। हम फॉल्स के लिए एफ अक्षर यहाँ लिख देंगे। नेक्स्ट डी सेंटेंस है he did not want to participate. वे हिस्सा नहीं लेना चाहते थे इन द फ्रीडम मूवमेंट, आजादी के आंदोलनों में। ये भी गलत है, असत्य है, फॉल्स है। वे असत्य, इसीलिए इस वाक्य में हम फॉल्स के लिए एफ अक्षर लिख देंगे। लास्ट सेंटेंस है ही फॉर्म्ड, ही फॉर्म्ड उन्होंने रंग, ही फॉर्म्ड उन्होंने संरचना की, बनाया इंडियन नेशनल कांग्रेस को। ये भी सेंटेंस गलत है। यहाँ पर बच्चों कंफ्यूज मत होना, कांग्रेस नहीं आना चाहिए। उन्होंने किस संगठन की रचना की थी? इंडियन नेशनल आर्मी की। यहाँ लिखा है कांग्रेस, तो इसलिए ये वाक्य गलत है और गलत असत्य वाक्य के लिए हम एफ अक्षर यहाँ लिख देंगे। नेक्स्ट इज वर्ड पावर। इसमें फिल इन द ब्लैंक्स की एक्सरसाइज है, खाली स्थान भरने हैं। फर्स्ट सेंटेंस है Neha is a brilliant student. Neha एक ब्रिलियंट होशियार विद्यार्थी है। बी सेंटेंस है द मिस्ट्री, मिस्ट्री मतलब रहस्य, ऑफ द घोस्ट भूत का रहस्य, वॉज सॉल्व्ड हल किया गया बाय द टीचर अध्यापक के द्वारा। यहाँ ब्रिलियंट इसका आंसर था फर्स्ट सेंटेंस में और सेकंड सेंटेंस में आंसर है मिस्ट्री। उसे हमने ब्लैक अक्षरों में अलग लाइन खींचकर शो किया है। सी सेंटेंस है Rajni will participate in a quiz competition at the national level. Rajni national level के राष्ट्रीय स्तर के कंपटीशन प्रतियोगिता में पार्टिसिपेट हिस्सा लेगी।
डी सेंटेंस है Subhash Chandra Bose was very much influenced by Chittaranjan Das. Subhash Chandra Bose बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस्ड प्रभावित थे चितरंजन दास जी से। सुभाष चंद्र बोस चितरंजन दास से बहुत ज्यादा प्रभावित थे, इन्फ्लुएंस थे। लास्ट सेंटेंस है इस लेसन का, E sentence, many great leaders बहुत से महान नेता सेक्रीफाइस्ड बलिदान कर दिया देयर लाइफ्स अपने जीवन को for the freedom of their country अपने देश की आजादी के लिए। बहुत से महान नेताओं ने अपने देश की आजादी के लिए अपने जीवन का सेक्रीफाइस बलिदान कर दिया। तो स्टूडेंट्स यहाँ आपका ये लेसन कंप्लीट होता है।
स्टूडेंट्स, आई होप इस वीडियो से आपको इस लेसन के क्वेश्चन आंसर, वर्ड मीनिंग और एक्सरसाइज समझने में काफी हेल्प मिली होगी। और यहाँ आपकी स्क्रीन पर class 6 के सॉल्यूशन की वीडियोस दिखाई जा रही है। यहाँ से आप अपने सिलेबस को पूरा स्टडी कर सकते हैं। Thank you very much.